हेलो एंड welcome friend, मेरा नाम है करण और आप सभी देख रहे हैं Technical KKD. फ्रेंड्स, आज की वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी मज़ेदार होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ फ्रेंड्स आप कैसे अपने प्ले स्टोर से किसी भी ऐप के लिंक को कैसे कॉपी कर सकते हैं। चाहे फ्रेंड्स वो व्हाट्सअप हो, प्ले स्टोर हो, एम एक्स प्लेयर हो, ट्रू कॉलर हो, आप किसी भी ऐप का लिंक अपने प्ले स्टोर से कॉपी कर सकते हैं। तो चलिए आप ये कैसे कर सकते हैं आज की वीडियो में मैं आपको बता देता हूँ। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। आपको सबसे पहले अपने मोबाइल फ़ोन में अपने प्ले स्टोर ऐप को कर लेना है ओपन। तो देख सकते हैं मैंने अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लिया है। ओपन कर देने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज देखने को मिल जाता है। अब आपको करना क्या है, आपको सबसे ऊपर एक सर्च का आइकन देखने को मिल रहा है, आपको सर्च के आइकन पर कर लेना है क्लिक। जैसे ही आप सर्च के आइकन पर क्लिक करेंगे, जैसे फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर व्हाट्सअप के लिंक को कॉपी करके दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर व्हाट्सअप सर्च किया, व्हाट्सअप सर्च कर देने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सअप आ गया है। देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सअप कुछ इस तरह का ओपन हो गया है। अब आप देख सकते हैं आपको व्हाट्सअप के ऊपर ही थ्री बिंदी देखने को मिल रही है। आपको थ्री बिंदी पर कर लेना है क्लिक। जैसे आप थ्री बिंदी पर क्लिक करेंगे आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा शेयर का। आपको शेयर के ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएंगे। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढ लेना है कॉपी का। तो देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पे मुझे एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है कॉपी टू क्लिपबोर्ड का। आपको अगर कॉपी का ऑप्शन मिले तो आप कॉपी के ऑप्शन पर भी क्लिक कर सकते हैं। मुझे तो ऑप्शन मिल रहा है कॉपी टू क्लिपबोर्ड, तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं ये यहाँ से कॉपी हो गया है। ऐसे ही मैंने अपने व्हाट्सअप का कॉपी कर लिया लिंक को। जैसे मैं किसी ऐसे फेसबुक के ऐप को या किसी भी, जैसे मैं जियो सावन के ऐप को कॉपी करना चाहता हूँ, तो देख सकते हैं ये ऐप रहा। अभी ये इंस्टॉल नहीं है, इसको कॉपी करना है इसके लिंक को, तो आपको थ्री बिंदी पर दोबारा क्लिक करना है और शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप शेयर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे फिर देख सकते हैं यहाँ पर कॉपी का ऑप्शन आ रहा है, इसको भी आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है। आप ऐसे ही बड़ी आसानी से देख सकते हैं यहाँ से कॉपी हो गया है, नीचे लिख के आ गया था। आप ऐसे ही बड़ी आसानी से अपने प्ले स्टोर से किसी भी ऐप के लिंक को कॉपी कर सकते हैं।